Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो हम लोग कर रहे हैं हिंदी व्याकरण। इसके अंतर्गत आज मैं आप लोगों का लूंगी टेस्ट तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज का। तो देखते हैं आप लोगों ने वीडियो जो है वो कितने अच्छे से देखा। RBSE की बुक के अंतर्गत ही हमने तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज इन शब्दों को किया था बहुत अच्छे से, ठीक है। चलिए देखते हैं कितने अच्छे से आप कर पाए। क्वेश्चन वन है, अक्षत का तत्सम रूप है। अक्षत का तत्सम रूप है अच्छा, अक्षत, अच्छ या अक्षर। फटाफट से आंसर देना है आपको कि अक्षत का तत्सम रूप क्या है। तो देखिए मैंने एक चीज आपको बताई कि क्या बताई थी कि तत्सम जो होते हैं उसमें आपको एक चीज मिलेगी, तो अच्छा तो इसका नहीं होगा और अक्षर भी नहीं होगा, ठीक है। बी और सी में से कौन सा होगा? ये होगा अक्षत। तो ये जो क्षत्रिय वाला श है ये आपको मोस्टली तत्सम में मिलेगा, ठीक है। और अक्षत का तत्सम रूप क्या है? अक्षत। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, निम्न में से तद्भव शब्द का चयन करें। दुग्ध, दुपट्टा, इक्षु या उपालंब। इनमें से तद्भव शब्द जो है वो एक है, कौन सा है फटाफट से बताइए। तो देखिए इसका आंसर जो है वो होगा दुपट्टा, ठीक है। दुग्ध, इक्षु, ये तो आपको देखने से ही पता लग रहा है, संस्कृत से लिया गया, बिल्कुल डायरेक्ट लिया गया है, तो ये तत्सम शब्द है। और दुपट्टा जो है वो क्या है? तद्भव शब्द है। निम्न में से तत्सम शब्द का चयन करें। अब तत्सम शब्द का चयन करना है। उबटन, अबटन, उबडिका या उद्वर्तन। उपटन, अबटन, उपटिका या उद्वर्तन, इनमें से तत्सम शब्द देखना है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा उद्वर्तन। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर, निम्न में से तद्भव शब्द का चयन करें। स्वर्णकार, बालुका, बीना या श्मश्रु। तो यहां पर देखिए स्वर्णकार, ये तो तत्सम शब्द है। श्मश्रु ये भी आपका क्या है? तत्सम शब्द। तो इन दोनों में से जो तद्भव है वो है बीना, ठीक है। क्या है? बीना।
नेक्स्ट है, जत्था का तत्सम रूप है। समूह, यूथ, यथा या यात्रा। जत्था जो है वो क्या है? संस्कृत का शब्द है जत्था। इसका जो तत्सम रूप है वो क्या होगा? तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो है यूथ। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स, निम्न में से देशज शब्द है। अंगरखा, लीची, भिंडी या भक्त। देशज शब्द जो है वो कौन सा है? अंगरखा, लीची, भिंडी या भक्त। बिल्कुल भी देर नहीं करनी है, फटाफट से आंसर देना है कि देशज शब्द कौन सा है इनमें से। तो देखिए इसका सही आंसर जो है वो होगा भिंडी। ठीक है, ये क्या है? देशज शब्द है। नेक्स्ट है, सुहाग का तत्सम रूप है। सौभाग्य, सुहागन, सौभाग्यवती या सुभाय। तो इसका सही उत्तर जो है वो क्या है? इसका सही आंसर जो है वो आप लोगों ने लगा लिया होगा। आंसर इज राइट, सौभाग्य। ये क्या है? तत्सम रूप है। तो जो बच्चे कर पा रहे हैं बहुत अच्छी बात है, जो नहीं कर पा रहे हैं वो वीडियोस देखिएगा प्लेलिस्ट में RBSE की बुक के अंतर्गत हिंदी व्याकरण के तत्सम तद्भव को। नेक्स्ट है एट्थ क्वेश्चन, निम्न में से तत्सम शब्द का चयन करें। कपर्दिका, कदर्पिका, कौड़ी या कौड़ी। ठीक है, इनमें से तत्सम शब्द जो है वो कौन सा है? ध्यान से देखना है आपको, क्योंकि कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो कि कोई शब्द होता ही नहीं है और गलत वर्ण जो है वो लिख दिया जाता है। तो देखिए इसका सही आंसर जो है वो होगा कपर्दिका। कदर्पिका कुछ होता ही नहीं है, और कौड़ी और कौड़ी ये क्या है? तत्सम शब्द नहीं है। तो यहाँ सही आंसर है कपर्दिका। नेक्स्ट है, निम्न में से तत्सम शब्द का चयन करें। गोस्वामी, गौस्वामी, गोसाई या गोसाई। तो क्या होगा इसमें से सही?
तो देखिए इसका सही आंसर जो है वो होगा ए ऑप्शन गोस्वामी, ठीक है। दो मात्राएँ नहीं आती हैं, एक मात्रा आती है गोस्वामी। नेक्स्ट है टेन क्वेश्चन, निम्न में से संकर शब्द है। संकर शब्द जो दो भाषाओं से मिलकर बना होता है, ऑफिसर, स्थिर, खचाखच या किताब घर। संकर शब्द कौन सा है? ऑफिसर, स्थिर, खचाखच या किताब घर। तो यहाँ पर आंसर जो है वो रहेगा किताब घर, ठीक है। किताब जो है और घर, ये दोनों ही मिलकर क्या बन रहा है? संकर शब्द। नेक्स्ट है, निम्न में से तत्सम शब्द का चयन करें। आद्रक, अर्ध, अर्दरिका, अदरक या अदरक। तो तत्सम शब्द का चयन करना है आपको, इसमें से कौन सा होगा? तो यहाँ पर जो राइट आंसर रहेगा वो होगा आद्रक, ठीक है। अदरक का तत्सम रूप है आद्रक। नेक्स्ट है तद्भव शब्द का चयन करें। अब हमें तद्भव शब्द देखना है। स्वजन, हृदय, कंगन और आश्चर्य। तो देखिए यहाँ तो चार में से एक जो ऑप्शन आपका सही रहेगा और बिल्कुल दिखाई दे रहा है कि जिसमें आपको आधा वर्ण मिले तो वो लगभग क्या होता है, तत्सम शब्द। तो यहाँ देखिए स्वजन, हृदय और आश्चर्य, इनमें आपको क्या दिखाई दे रहा है, आधा वर्ण। तो आंसर रहेगा कंगन। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टीन, तद्भव शब्द का चयन कीजिए। पक्षी, दुर्बल, पत्र या निठुर। निम्न में से तद्भव शब्द छांटना है। तो जैसा कि मैंने आपको बिल्कुल अभी बताया था लास्ट क्वेश्चन में ही, जिसमें आपको आधा अक्षर मिले या संयुक्त अक्षर मिले तो वो क्या होता है, तत्सम शब्द। तो देखिए आंसर क्या होगा, आंसर होगा निठुर, क्योंकि पक्षी में देखिए क्षत्रिय का श, दुर्बल में आधा र और पत्र में भी क्या है, र, ठीक है। चलिए तो आंसर रहेगा डी ऑप्शन निठुर। कौन सा शब्द फारसी नहीं है? इनमें से कौन सा शब्द फारसी नहीं है? अमरूद, किताब, कारीगर और आसमान। तो जिन बच्चों ने मेरे साथ पढ़ाई की थी, जब मैंने तद्भव, तत्सम, देशज, विदेशज आपको करवाए थे RBSE की बुक से, तो वो तो फटाफट पहचान लेंगे कि इसमें से फारसी शब्द कौन से हैं और एक नहीं है।
तो इसमें तो टाइम नहीं लगेगा, आंसर जो है वो रहेगा किताब। नेक्स्ट है क्वेश्चन फिफ्टीन, अनंत का तत्सम रूप है। अनंत, अन्यत्र, अनीति या अनंत। अनंत का तत्सम रूप। तो आप लोगों ने सोच लिया है और लगा भी लिया है, तो आंसर जो है वो इसका सही है अन्यत्र। ठीक है। क्वेश्चन सिक्सटीन है, कौन सा शब्द विदेशी है? अब देसी शब्द नहीं, विदेशी शब्द आपको देखना है। संतरा, बाल्टी, आँगन और साबुन, इनमें से कौन सा शब्द विदेशी है? तो कई शब्द जो है वो हम रोज में यूज करते हैं, लेकिन हमें नहीं पता होता है कि वो दूसरी भाषा से लिया गया है। आंसर है इसका आँगन। आँगन जो है वो विदेशी शब्द है। कौन सा तद्भव शब्द है? भ्रू, लक्ष्य, विकार और मच्छर। इनमें से कौन सा तद्भव शब्द है? तो तत्सम का बिगड़ा रूप जो होता है वो होता है तद्भव, जिसे हम अपने बोलने के लिए आसान बना लेते हैं। ठीक है, तो आंसर जो है वो रहेगा मच्छर। मच्छर जो है वो तद्भव शब्द है। अब देखिए तीन, भ्रू में देखिए आधा र है, लक्ष्य में श है और विकार में व है, वन का व। यदि यहाँ पर ब, बा से जो बकरी होती है ब होता तो क्या होता? तद्भव होता। ठीक है, तो व है, व का मतलब है कि यहाँ पर तत्सम शब्द है। निम्न में से देशज शब्द है अफीम, झोपड़ी, पानी और तमाशा। तो देसी शब्द जो है वो कौन सा रहेगा जो कि हम यूज में लेते हैं? अफीम, झोपड़ी, पानी, तमाशा। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा, देख लीजिए, झोपड़ी। झोपड़ी जो है वो एक देशज शब्द है। नाइनटीन है, जुगत का तत्सम रूप है। जगत, जगति, युक्ति या ज्योति।
तो युक्ति क्या है? तत्सम है। और जुगति क्या है? ये हिंदी का शब्द है, तद्भव रूप है, ठीक है? इस चीज को ध्यान रखना है। आप युक्ति जो है वो बोलते जाइए तो जुगति आपके मुंह से ही निकलने लगेगा। लास्ट है ट्वेंटी, निम्न में से तत्सम शब्द का चयन करें। अब आपको तत्सम शब्द का चयन करना है। तत्सम यानी कि संस्कृत का शब्द। कंकड़, कंगन, कंकड़ और कंघन। तो यहाँ पर देखना क्या है? तत्सम शब्द। कंकड़ ये तो नहीं है, कंगन भी नहीं है, कंघन भी नहीं है, तो क्या होगा? कंकड़, ठीक है, ये तो देखने से ही पता लग रहा है। तो 20 में से कितने क्वेश्चन के आंसर आपने सही दिए हैं आपको बताना है। यदि आपने 20 में से 19 मार्क्स भी लिए हैं, इसका मतलब कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी है और ये आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। कम से कम दो या तीन क्वेश्चन आपके तत्सम और तद्भव में से ही पूछे जाएंगे। और यदि आप नहीं कर पा रहे हैं तो जो लास्ट वीडियोस हैं हिंदी व्याकरण के, तो उनको देखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.